इस ब्रह्मान में बहुत सारे प्लैनेट्स एक्जिस्ट करते हैं और दर्ती भी ब्रह्मान का एक छोटा सा हिस्सा है जिस पर हम रहते हैं और इस दर्ती ने अब तक बहुत सारे दुख सेह रखे हैं इस दर्ती का इतिहास भी काफी ज़ता पुराना है और ये दर्ती इस धर्ती पर डाइनासोर्स का रास था लेकिन एक विशालकाय एस्टरोइड के धर्ती से टकराने पर एक प्रले उत्पन हुआ जिसमें डाइनासोर का खात्मा हो गया और जिस तरीके से डाइनासोर का खात्मा हुआ निश्चिते की हमारा भी उसी प्रकार से होने वाला है औ 1998 OR2 नामक एक एस्टोराइड 31 किलोमेटर पर आवर की स्पीड से धर्ती के पास आ रहा है और ये 29 अपरेल 2020 को धर्ती से टकरा जाएगा अब इस बात में कितनी सच्चाई है और कितना जूट और विग्यानी को ये भी कहना है कि पूरी मानव जाती इसमें नश्ट हो जाएगी जिस प्रकार से डाइनसोर का खात्मा हुआ है उसी प्रकार मानव जाती कभी खात्मा हो जाएगा जब ये बात नासा को पसा चली तो नासा ने सपाई देते हुग कहा कि ये एस्टोरोड धर्ती से 3.9 मिलियन मेल्स या कहले 6.2 मिलियन किलोमेटर की दूरी से होकर गुजरे कोई प्रत्वी के पास नहीं आने वाला है और कोई प्रत्वी से टकराने वाला नहीं है तो आपको कोई टेंशन लेने की जुरूरत नहीं है ये सब एक अफवा है कि ये प्रत्वी से टकराने वाला है और मानव जाती का खात्मा होने वाला है ऐसा कुछ नहीं है मानव जात इतना जल्दी खात्मा नहीं हो सकता जब तक नासा वाले हैं और जब तक हम जैसे लोग एक्जिस्ट करते इस प्रत्वी पर जब तक सच्चाई है तब तक इस प्रत्वी का संतूलर बना हुआ है और कोई भी एस्टरोइड धरती से नहीं टकरा सकता है तो भी पोजिटीव हम मेंशे कीप स्माइल रहे है और मरेंगे भी तो साथ मरेंगे यार कोई आप एकले नहीं मरने वाले हो तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छे लगए तो लाइक करना और ऐसे मिस्ट्रीरिस और थ्रिलिंग वीडियो देखने के लिए चलों को सब्सक्राइब क